क्योंकि इससे पहले भी जब akhilesh yadav ने पिछले चुनाव में चंद्रशेखर रावण को अपने साथ मिलाने की कोशिश की थी, क्योंकि akhilesh yadav उस समय ये बात बखूबी समझ रहे थे कि उत्तर प्रदेश की राजनीति में mayawati की वो राजनीतिक विरासत अब कहीं ना कहीं ख़त्म होने के दहाने पर है और इस वजह से ही एक उभरते हुए चेहरे चंद्रशेखर रावण को वो अपने साथ मिलाने का प्रयास। देखिए बिल्कुल इसकी स्थिति जो है इस वक्त समझ में आती है, क्योंकि इससे पहले भी जब akhilesh yadav ने पिछले चुनाव में चंद्रशेखर रावण को अपने साथ मिलाने की कोशिश की थी, क्योंकि akhilesh yadav उस समय ये बात बखूबी समझ रहे थे कि उत्तर प्रदेश की राजनीति में mayawati की वो राजनीतिक विरासत अब कहीं ना कहीं ख़त्म होने के दहाने पर है और इस वजह से ही एक उभरते हुए चेहरे चंद्रशेखर रावण को वो अपने साथ मिलाने का प्रयास कर रहे थे। और इस नज़रिए से अगर हम जोड़ें इस पूरे खेल को तो akhilesh yadav इंडिया गठबंधन का हिस्सा है, तो जाहिर सी बात है कि जो तमाम बड़े दल हैं वो कहीं ना कहीं akhilesh yadav पर ये दबाव डाल सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में जो भी क्षेत्रीय दल हैं जिनका प्रभाव है, चाहे वो किसी एक ख़ास वर्ग के वोट बैंक पर ही क्यों ना हो, उनको अपने साथ मिलाया जाए। क्योंकि अगर उत्तर प्रदेश में ही इंडिया गठबंधन इस तरीके से बिखर कर चुनाव लड़ेगा तो फिर पूरे देश भर में बिल्कुल भी उनकी उम्मीद जो है वो बची नहीं रह जाएगी। तो ऐसे में बिल्कुल इस बात की उम्मीद अभी भी बची हुई है और मुझे लगता है कि राहुल गांधी या फिर शरद पवार, लालू प्रसाद यादव, ये तमाम बड़े नेता जो हैं वो akhilesh yadav को इस बात के लिए तैयार करवा सकते हैं कि चंद्रशेखर रावण जो कि इस बात की उम्मीद जताई जा रही है कि वो mayawati के साथ जा सकते हैं, उनको उस तरफ न जाने दिया जाए और इंडिया गठबंधन में मिला दिया जाए। क्योंकि mayawati ने तो स्पष्ट कर ही दिया है कि वो इंडिया गठबंधन के साथ नहीं जा रही हैं, वो अकेले अपने बलबूते चुनाव लड़ेंगी। तो जाहिर सी बात है कि अगर mayawati के साथ चंद्रशेखर जाने का फैसला लेंगे भी तो मुझे लगता है कि ये एक अच्छा राजनीतिक फैसला नहीं होगा, क्योंकि उनका एक वोट बैंक ज़रूर है और वो वोट बैंक हमेशा उनसे जुड़ा ज़रूर रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी कहीं ना कहीं एक राजनीतिक रूप से जो mayawati से एक उम्मीद की जाती है हर उस बड़े मुद्दे पर, हर उस बड़े विषय पर बोलने की, वो चीज़ इस वक्त नज़र नहीं आती है। और मुझे लगता है कि विपक्ष की एक मजबूत और निडर नेत्री जो mayawati हुआ करती थी पहले, वो अब बिल्कुल भी नज़र नहीं आता। और इस लिहाज से चंद्रशेखर रावण जो कि इस समय कहीं ना कहीं भारत की राजनीति में, उत्तर प्रदेश की राजनीति में अपनी एक जगह को तलाश रहे हैं, तो वो ये बखूबी चाहेंगे कि akhilesh yadav की पार्टी के साथ गठबंधन हो, यानी कि इंडिया अलायंस के साथ गठबंधन हो, ताकि आने वाले भविष्य के रास्ते।